हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी लगभग पौने तीन हो रहा है, अभी मैं खाना खाने जा रही हूँ। क्यों इतना लेट से खाना खाने जा रही हूँ मैं आपको बताऊँगी। सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ मैं क्या क्या खा रही हूँ। आज पहली बार मैं आपको दिखा रही हूँ मैं क्या क्या खा रही हूँ।
दाल अरहर की है और आलू का भुंजिया है, आलू पालक की सब्ज़ी है और सलाद सलाद को खाने में ज़रूर शामिल करिए। आज तो मैंने सलाद में बस टोमेटो है, गाजर है, ऑनियन है, यानी कि प्याज हुआ, आपका मूली हुआ, हरी मिर्च हुई, नींबू हुआ, गाजर हुआ, टमाटर हुआ। सलाद को खाने में ज़रूर शामिल करिए। और यहाँ देखिए मेरे बेटा बेटा का पजल्स किस प्रकार से बिखरा हुआ है। अभी मैं उसको अभी तुरंत सुला कर आई हूँ, तब खाने के लिए बैठ रही हूँ। और क्यों लेट हुआ मैं आपको बताऊँगी। अभी तो खाने खाने तक पवित्र रिश्ता शुरू हो जाएगा, फिर मैं कुछ काम कर लूँगी, उसके बाद आज शाम में कुछ रेसिपी बनाऊँगी। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे खाना खाने के बाद।
मैं खाना अभी मैं खाकर खाने से हो गया एक घंटा। कुछ मोबाइल पे काम था, मैं वो कर रही थी। और आज मैं तो बिल्कुल तीन बजे से आयरन नहीं कर पाई। अभी मैं ये लाइट जलाए हुए हूँ, जो रिंग लाइट था, तो आपको हल्का दिख रहा होगा मेरी स्किन में दाना हो गया है। तो अभी मैं मुल्तानी मिट्टी लगा कर फिर दो चार कपड़े में जितना संभव हो सके, अब तो समय उतना नहीं बचा है। तो ये यहाँ पर देखेंगे मैंने आयरन के लिए कपड़े रख दिए हैं। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी है और इसमें गुलाब जल डालकर मैं ये लगा लूँगी और ये सूखते भी रहेगा और मैं आयरन भी कर लूँगी और इधर पवित्र रिश्ता भी देख लूँगी। एक साथ कई काम को मैं निपटाती हूँ। इतना दिन छोटा करता है कि चाह कर भी आप किसी काम को कर नहीं सकते हैं। तो इसीलिए मैं फूल कुर्ती वगैरह जो है, इसका कलर इस कुर्ती का थोड़ा डाउन है, लेकिन कुर्ती काफ़ी अच्छा है। और ये हॉल्टर नेक जिसको कहते हैं वो मैंने बनाया था इसमें। तो ये इस तरह से है, अच्छे से आयरन करके बैठा कर पहनने से काफ़ी इसका लुक अच्छा आता है। तो अब मैं इसको लगा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आयरन करूँगी। बाबू अभी सोया है, मैंने खाने के पहले बाबू को सुला दिया था। आ, खाने में आज जो इतना लेट हुआ इसका कारण ये था कि बाबू बीमार पड़ गया है, थोड़ा सा सर्दी खांसी हो गया है। ऑनलाइन क्लास भी वो नहीं कर पा रहा था, तो फिर मैंने उसको गर्म तेल करके और उसमें विक्स डालकर उसको लगाया, पैर में, हाथ में, उसकी छाती में विक्स वगैरह मालिश किया और उसके बाद फिर उसको नींद से सुलाया। तब फिर मैंने खाना खाया, क्योंकि अगर मैं उसको जगा रखती और खाना खाती तो वो भी जिद करता, इसीलिए उसको सुलाकर खाना खिलाने के चक्कर में मुझे आज ढाई तीन बज गए। तो अब तो मुझे लगता है लगभग चार बज रहा है। ये जब तक बीस पच्चीस मिनट में ये सूखेगा, ठंडा का मौसम है, हालांकि ऑयली स्किन, मेरी स्किन ऑयली है और ऑयली स्किन वालों के लिए ठंडे का मौसम वरदान साबित होता है। फिर भी अभी कुछ दाने हैं। अगर ये जो मैं होम रेमेडी यूज कर रही हूँ, अगर इससे अगर इससे फ़ायदा हुआ तो ठीक है, और नहीं हुआ तब मैं डॉक्टर से दिखाऊंगी। और बातों बातों में मैंने यहाँ लगा लिया, जो कि यहाँ लगाने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन अब लगा लिया तो लगा लिया। तो चलिए अब मैं मुल्तानी मिट्टी लगाकर आयरन में लगूँगी।
आजकल तो आप, अगर आप वीडियो देखिएगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा किसकी स्किन पर दाने हैं, किसकी स्किन पर नहीं है। इतना फ़िल्टर यूज़ होता है, लेकिन मैंने आपको सच बता दिया, मैं शुरू से ही बता रही हूँ, मैं जो करती हूँ, जैसे करती हूँ, वैसे आपको दिखाती हूँ। तो चलिए अब आयरन कर लेते हैं। यहाँ पर मैं आयरन कर रही हूँ। आप लोग अगर मेरे चैनल पर पुराने हैं, पुराने सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे देखा है शुरू से, आप देखेंगे मैं बिल्कुल एक भी मिनट बर्बाद नहीं करती हूँ पूरे दिन का और सारा चीज़ और सच्चाई के साथ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे पढ़ना नहीं होता है, मुझे पढ़ना भी होता है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं सारा काम करती हूँ, बच्चे को भी पढ़ाती हूँ, जूनियर के जी में मेरा बच्चा पढ़ता है, ऑनलाइन क्लास भी उसे करवाना होता है, सारा चीज़ मैनेज करना होता है। कपड़े बहुत हो जाते हैं, अभी तो ठंड का मौसम है, अब स्वेटर वगैरह भी आज तो निकाल ही लूँगी। तो काम इतने अधिक होने के बावजूद भी बिल्कुल और दो घंटा तो आप देख ही रहे हैं किस तरह मैं सीरियल में लगाती हूँ। लेकिन मुझे लगता है कि मेरा वो समय बर्बाद नहीं होता है, क्योंकि लगातार आप लोग देख रहे हैं मैं बर्बाद नहीं करती हूँ, कभी स्टिचिंग कभी आयरन। तो आप लोग जो पुराने हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद आ, मेरे वीडियो को देखने के लिए। लेकिन जो नए हैं और जो पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट्स कर ज़रूर बताइए आपको मेरा ये मेहनत किस तरह से लग रहा है, कैसा लग रहा है। इस तरह से चार पांच कपड़े में आयरन किया और मेरा ये मिट्टी भी सूख गया है, अब मैं इसको धो लूँगी, चाय चढ़ाऊँगी उधर। इधर मेरा बाबू भी उठ गया है, देखिए सोफ़ा पे बैठ के अब वो गेम देख रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ। सो के उठ गया है, देखिए।
नहीं उड़ा नहीं आपको दिखेगा।
<laughs> उल्टा ट्राइपॉड नहीं दिखेगा बोल रहा है। चलिए मैं इसको धो लेती हूँ क्योंकि टाइट हो गया है तो बोलने में भी दिक्कत हो रही है।
तो यहाँ आप देख रहे हैं मैं किचन आ गई हूँ। ये देखेंगे चना और मूंग का अंकुरित है औकरी और ठंडा में इसका कम यूज़ होता है। और यहाँ देखेंगे आप मैंने हरी मिर्च, बैगन, टमाटर, नींबू सबको रख लिया है धोकर सुबह ही मतलब दोपहर में ही धो लिया था। तो सबसे पहले मैं बाबू को बॉर्नविटा दे लूँगी, उसके बाद मैं सत्तू पराठा और आलू, बैगन और टमाटर का मैं बनाऊँगी, जिसको आप लोग भरता कहते हैं, हम लोग चोखा बोलते हैं, सरसों की चटनी। और वो क्लिप मैंने शूट किया था, काफ़ी टेस्टी बनाया था, लेकिन पता नहीं किसी कारण बस कैसे वो क्लिप डिलीट हो गया, तो कोई बात नहीं है। यहाँ पर देखेंगे अब मैं रिंग लाइट को यहाँ लेकर आई हूँ और रिंग लाइट का मुझे अभी अंदाज़ा नहीं है, कम करना है ज़्यादा करना है, कभी लाइट बहुत तेज़ हो जाता है। तो सारा चीज़ यहाँ पर मैंने थाली में निकाल लिया है। सबसे पहले मैं एक कटोरे में सरसों डाल दूँगी पानी में भिगोकर, जिससे कि चटनी बनाने में आसानी हो। यहाँ पर मैं एक प्लेट में सारा चीज़ सत्तू में डालने के लिए निकाल रही हूँ, अजवाइन, मंगरेला, नींबू, हरी मिर्च और यहाँ आटा में भी मैं एक साइड में मिला रही हूँ सब कुछ, नमक, अजवाइन, मंगरेला और थोड़ा सा दो चम्मच आप घी डाल दीजिए या तेल, रिफाइन कुछ भी। तो इस तरह बॉर्नविटा बाबू को देकर और बिल्कुल तरीके से एक लाइनिंग से मैं सारा चीज़ कर लूँगी। और बाबू को बॉर्नविटा देने के बाद ये सारा चीज़ मैं सोफ़ा पर लेकर जाऊँगी। ठंड में नीचे खड़े होकर करने में ठंड लगता है, इसीलिए मैं सोफ़ा पर बैठकर, और ये जो आप देख रहे हैं जो मैंने धनतेरस में लिया था, आप लोगों के साथ शेयर किया था, काफ़ी कुछ शेयर किया है। और आज मैं इसमें आपको प्याज कट करके दिखाऊँगी कि ये कितना यूजफुल है, क्या ये लेना सही है। तो चलिए अब चलेंगे हॉल में और बॉर्नविटा लेकर यहाँ का सारा काम मैंने निपटा दिया, आटा मिलाकर मैं रख लूँगी। और अब मैं यहाँ आ गई हूँ, बाबू खेल रहा है। यहाँ पर मैं एक नीचे में पेपर रख लूँगी जिससे कि प्याज का, लहसुन का, इन सब का छिलका जो है इधर उधर बिखरे नहीं। और पंखा भी अभी नहीं चल रहा है जो कि इधर उधर उड़ जाएगा। बाबू को बॉर्नविटा दे दिया मैंने। और अभी ठंड ज़्यादा नहीं है इसलिए मैंने एक स्टॉल रख लिया है। और यहाँ पर मैं करने तो बैठी हूँ लेकिन ये काफ़ी परेशान कर रहा था मुझे। उसमें चॉपर में जो है ब्लेड होता है, बार बार छूने का प्रयास कर रहा था, मैं बचा बचा कर कर रही थी, लेकिन वो चॉपर जो है कितना यूजफुल है अभी तुरंत मैं आपको दिखाने वाली हूँ। और ठंड में ये सब बनाने में और ये सत्तू पराठा हुआ, ये सब तो ठंड में खाने में काफ़ी मज़ा लगता है, लेकिन ठंड में ठंड भी बहुत लगता है। ये सब सवेरे करने का होता है। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे ही पाँच बजे पवित्र रिश्ता ख़त्म हुआ और मैं किचन में इन कर जाती हूँ, ताकि छः सात बजते बजते खाना पीना बनाकर कंप्लीट कर लिया। जब खाने का होगा तो मैं गरम कर लूँगी और ठंड में ये सवेरे भी आ जाते हैं तो ज़्यादा मुझे मुश्किल नहीं होता है। और फिर आठ, साढ़े आठ, नौ बजे तक मैं बेड पर बैठ जाती हूँ, अपना जो भी करना होता है। और यहाँ पर देखेंगे मैं चॉपिंग कर रही हूँ तो ये कितना मुझे परेशान कर रहा है, बार बार बोल रहा है मुझे भी करना है। और इसे भी मैं करवा रही थी, एक दो बार दे रही थी, नहीं दीजिएगा तो वो भी परेशानी है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इसने किस तरह से वर्क किया है। और जब मैंने इसको किया तो ये काफ़ी थोड़ा सा अधिक खींचना पड़ता है।
बीस से तीस बार, चालीस बार, लेकिन ये काम बहुत ही अच्छा करता है। छोटे छोटे टुकड़े में इसको काट कर फिर इसको यूज़ करिए। हालाँकि कई मशीन मेरे पास हैं, मिक्सी में अगर मैं करके देती तो वो पेस्ट हो जाता, पेस्ट सत्तू में डालना नहीं होता है, कटिंग ही डाल, डालना सही होता है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह से हुआ है।
बेटों को बेटो पीछे।
यहाँ देखेंगे ये बिल्कुल बारीक कटा हुआ है। अब मैं लहसुन, अदरक, मिर्ची सब एक अलग अलग से कर लूँगी। और यहाँ मेरा खाना बनके तैयार है। वो क्लिप डिलीट हो गया जैसे मैंने बताया था। तो ये प्याज, ये मैंने मूली काटा हुआ है, उसमें नींबू डाल दिया है, सरसों की चटनी है और ये सत्तू पराठा, भरता और सेवई बनाया है। तो चलिए आप लोग भी शामिल हो जाइए। मिलते हैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में। बने रहिए इस चैनल। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और आप सभी को आज के लिए गुड नाइट। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Bye bye dear, love you all.